दोस्तों सबसे पहले तो आप लाइव प्रूफ देख लो, ब्रांच एप्लीकेशन में लोन लिमिट कैसे बढ़ाते हैं कंप्लीट तरीका बताने वाला हूं। यहां पर आपको ये मोबाइल देखने को मिल रहा होगा, पूरे चालीस हज़ार रुपये की लिमिट है और यहाँ पर दोस्तों पाँच सौ रुपये से लेकर चालीस हज़ार रुपये तक की लिमिट मैंने बढ़ाई है। और यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों आपको टेन्योर भी देखने को मिल जाएगा। ये चालीस हज़ार रुपये दोस्तों मैं दो टेन्योर में ले सकता हूँ, यानी कि कम से कम छः महीने और मैक्सिमम नौ महीने तक के लिए ले सकता हूँ। तो अगर आपको भी दोस्तों ब्रांच एप्लीकेशन पर अपनी लोन लिमिट बढ़ानी है, और ये एक मोबाइल है, दूसरे मोबाइल की बात करेंगे दोस्तों, मैं इसमें भी आपको दिखा देता हूँ। दोनों पर सबसे पहले आपको दिखाऊंगा और उसके बाद आपको बताऊंगा जेन्युइन तरीके से आप लिमिट कैसे बढ़ा सकते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों इसमें भी आपको बीस हज़ार रुपये देखने को मिलेंगे। इसमें भी बीस हज़ार रुपये तक मैंने लिमिट बढ़ाई है, जो कि शुरू में मेरे को यहाँ पर कम ही लिमिट मिली थी। तो दोस्तों अगर आपको अपनी ब्रांच एप्लीकेशन की लोन की लिमिट को बढ़ाना है तो आज मैं आपको जेन्युइन रिव्यू देने वाला हूँ। एक ऐसा तरीका बताऊंगा जहां पर आप घर बैठकर, ठीक है, आसानी से धीरे धीरे करके इस लोन की लिमिट को इंक्रीज कर सकते हैं। और देखो ब्रांच ऐप पर सबसे बड़ा बेनिफिट क्या है। अब आपके दिमाग में ये बात आ रही होगी कि भाई हम ब्रांच ऐप से ही लोन क्यों लें, किसी दूसरे ऐप से भी ले सकते हैं। बिल्कुल ले सकते हैं, पर मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, ब्रांच एप्लीकेशन पर अब जो लिमिट है दोस्तों उसको बढ़ा दिया गया है, यानी कि ब्रांच ऐप पर आप कम से कम पाँच सौ रुपये और मैक्सिमम एक लाख रुपये तक का इंस्टेंट लोन ले सकते हैं। और देखो ब्रांच एप्लीकेशन एक ऐसी लोन ऐप है जो कि पूरे प्ले स्टोर पर सब में ज़्यादा बेस्ट ऐप होने वाली है, जो कि आपको जीरो इनकम पर लोन प्रोवाइड कराती है और दोस्तों जीरो सिबिल पर लोन प्रोवाइड कराती है। आप किसी भी लोन ऐप पर चले जाएं, आपका सिबिल भी पूछा जाएगा और जब लोन देने की बात आएगी बैंक स्टेटमेंट तो आपका पूछा ही जाएगा। ब्रांच एप्लीकेशन पर कभी भी आपसे बैंक स्टेटमेंट नहीं पूछा जाता है, आप कितनी कमाई करते हैं कभी भी नहीं पूछा जाता। तो अगर आपके पास आधार कार्ड और पैन कार्ड है और आधार कार्ड पैन कार्ड के बेस पर आप लोन लेना चाहते हैं तो इस ऐप से शानदार लोन ऐप हो ही नहीं सकती। अब मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, बहुत से स्टूडेंट ना स्टूडेंटों को लोन देने वाली कौन सी ऐप है ये तलाश करते हैं। भाई स्टूडेंट के लिए सबसे शानदार लोन ऐप ना ये ब्रांच होने वाली है, क्योंकि यहाँ पर आप स्टूडेंट हैं, हाउसवाइफ हैं, ठीक है, सैलरीड हैं, सेल्फ एम्प्लॉय हैं, चारों प्रकार के लोगों को लोन मिलता है। अब देखो यहाँ से लोन लेने का सबसे बड़ा बेनिफिट ये है, अगर आपने एक बार छोटा लोन ले लिया और लोन लेने के बाद रिपेमेंट कर दी तो भाई आपकी जो लिमिट है ना वो इंक्रीज हो जाएगी। अब स्टार्टिंग में मैं आपको दिखाता हूं दोस्तों मैंने यहाँ पर कितना लोन लिया था, सब कुछ लाइव प्रूफ आप देख लेंगे। जहां पर मैं आपको दिखाऊं, यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा और ऑप्शन में आपको दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ये प्रोफाइल वाला आइकन, ठीक है। मैं इस पर क्लिक करता हूँ, जैसे क्लिक करूंगा आपके सामने ये वाला इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ पर है ट्रांजैक्शन हिस्ट्री, ठीक है। मैं इस पर क्लिक करूंगा और जैसे ही मैं क्लिक करूंगा ना तो यहाँ पर हमारे सामने दो ऑप्शन आ गए। अब एक तो है दोस्तों यहाँ पर लोन वाला ऑप्शन और दोस्तों दूसरा है इन्वेस्टमेंट वाला ऑप्शन। मैं इन्वेस्टमेंट पर क्लिक करके दिखा देता हूँ। दोस्तों मैंने इस ऐप पर ना इन्वेस्टमेंट करके भी पैसा कमाया है। यहाँ पर आप अगर कम से कम एक हज़ार रुपये भी जमा करते हैं ना तो आपको बारह परसेंट का ब्याज मिलता है। और यहाँ पर आप देख लें दोस्तों पर डे ब्याज मिलता है। मैंने एक हज़ार रुपये जमा किए थे, यहाँ पर आप देखो ये मेरा ब्याज है जो कि मेरे को पर डे मिला।
एक हज़ार रुपये जमा करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरी जो है मैंने एक हज़ार तीन रुपये की विड्रॉ लगाई थी। तो मैंने देखा था यहाँ पर कि भाई पैसा कैसे मिलता है, तो आप ये भी देख सकते हो। अब यहाँ पर मैं करता हूँ बैक। अब मैं आपको दिखाता हूँ लोन वाला ऑप्शन। ये जो लोन वाला ऑप्शन है ना दोस्तों, यहाँ पर आप देखेंगे आपको पता चलेगा कि भाई असलियत में लोन की जो लिमिट है वो कैसे बढ़ाई जाती है। स्टार्टिंग में आप देख लें, सबसे पहले डेट पर ध्यान दें, जुलाई सत्रह दो हज़ार तेईस मेरे को कितने रुपए का लोन मिला दोस्तों, पाँच सौ रुपये का लोन। देख रहे हो, पाँच सौ रुपये का लोन मिला था, क्योंकि उस समय मेरा cibil score नहीं था और कोई इनकम भी नहीं थी। तो मैंने क्या किया दोस्तों, यहाँ पर जो है आधार कार्ड पैन कार्ड लगाया और मेरे को पंद्रह सौ रुपये तक की लिमिट शो हुई थी। पर मैंने पंद्रह सौ रुपये का लोन लिया, रिजेक्ट हो गया। पर मैंने जब पाँच सौ रुपये का लोन लिया, मेरे को लोन मिल गया। अब जब मेरे को पाँच सौ रुपये का लोन मिल गया, उसके बाद मैंने इसकी रिपेमेंट कर दी। फिर मैंने पाँच सौ रुपये का लोन लिया, फिर मैंने पाँच सौ रुपये का लोन लिया। आप देख सकते हो डेट अलग अलग है, सत्रह जुलाई, सत्ताईस जुलाई। तो मैंने जल्दी जल्दी लोन ले लिया। उसके बाद मैंने नौ अगस्त को लोन लिया पंद्रह सौ रुपये का, मेरे को पंद्रह सौ का लोन मिला। फिर मेरे को जरूरत पड़ी दोस्तों, यहाँ पर मैंने छब्बीस अगस्त को फिर पाँच सौ रुपये का लोन लिया। उसके बाद जब धीरे धीरे लिमिट बढ़ गई, क्योंकि पंद्रह सौ रुपये से और जो है मेरी लिमिट दोस्तों सीधी चली गई यहाँ पर चार हज़ार रुपये। तो मैंने फिर चार हज़ार के बाद दो हज़ार पाँच सौ का लोन लिया, एक हज़ार का लोन लिया, एक हज़ार का, एक हज़ार का। जब मैंने ये लोन लिया तो भाई ब्रांच एप्लीकेशन की तरफ से मेरी जो लिमिट है ना, अक्टूबर उनतीस को भाई आठ हज़ार रुपये कर दी गई। मेरे को बीच में पैसों की जरूरत पड़ी, फिर पाँच सौ रुपये मैंने निकाल लिए और उसके बाद जैसे ही मैंने पाँच सौ रुपये निकाले, भाई मेरी जो लिमिट है ना वो बारह हज़ार पाँच सौ रुपये हो गई। आप देख सकते हो, सब कुछ लाइव प्रूफ दिखा रहा हूँ दोस्तों, यहाँ पर आप डेट देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मेरे को फिर से जरूरत पड़ी, मैंने चार हज़ार रुपये निकाल लिए, फिर पाँच सौ निकाले, फिर आठ हज़ार निकाले, आठ हज़ार निकाले और फिर उसके बाद जो मेरी लिमिट बढ़ी ना दोस्तों वो साढ़े सत्रह हज़ार रुपये हो गई। साढ़े सत्रह हज़ार रुपये की लिमिट एक बार में बढ़ गई। ये तब हुआ जब मैंने यहाँ पर कंटिन्यू लोन लिया, ठीक है, लोन लिया उसकी रिपेमेंट की, लोन लिया उसकी रिपेमेंट की और टाइम से रिपेमेंट रिपेमेंट की। मतलब टाइम से क्या मतलब एक दो दिन पहले ही रिपेमेंट कर दी। उसके बाद दोस्तों इस ऐप पर मेरी लिमिट बढ़ गई और हो गई सीधी तेईस हज़ार रुपये। आप देख सकते हो तेईस हज़ार की लिमिट हुई। मेरे को फिर से पैसों की जरूरत पड़ी, मैंने पूरे के पूरे तेईस हज़ार रुपये ले लिए, उसकी रिपेमेंट कर दी। फिर जरूरत पड़ी तीस हज़ार लिए, पाँच सौ रुपये लिए। उसके बाद दोस्तों आप देखेंगे उसके बाद मैंने फिर पाँच सौ रुपये का लोन लिया और जब मैंने दोस्तों ये तीस तीस हज़ार की भी रिपेमेंट कर दी, पाँच सौ का लोन लिया, इसकी भी रिपेमेंट कर दी, तो भाई साहब आज की तारीख में जो लोन की लिमिट है ना वो आपको मैंने दिखाई दिया है। यहाँ पर मैं बैक करके दिखा देता हूँ, चालीस हज़ार रुपये की लिमिट है, देख लो चालीस हज़ार की लिमिट। और इस चालीस हज़ार को मैं दो टर्म में ले सकता हूँ, छः महीने के लिए और भाई साहब नौ महीने के लिए, आपके सामने देखने को मिल जाएगा। अगर मैं आपको यहाँ पर दिखाऊँ, मैं छः महीने के लिए लेता हूँ, पूरी डिटेल आ गई भाई आपके सामने कि भाई एक सौ अस्सी दिन के लिए <clears throat> चालीस हज़ार रुपये ले सकता हूँ और मेरे को जो टोटल रिपेमेंट करनी है वो करनी है सैंतालीस हज़ार सात सौ नब्बे रुपये। अब भाई साहब यहाँ पर ना लोन थोड़ा महंगा पड़ता है और लोन जो महंगा पड़ता है ना इसका आप जो यहाँ पर डिटेल भी देख सकते हैं। आपको एक चीज़ और देखने को मिलेगा, यहाँ पर आपको देखते हो एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कूपन अप्लाई नल। भाई यहाँ पर ना आपको जो है डेढ़ सौ रुपये का बेनिफिट हो सकता है। अगर आप यहाँ पर लोन के लिए पहली बार अप्लाई करेंगे तो मैं आपको यहाँ पर एक सौ पचास रुपये का बेनिफिट दिला सकता हूँ। कैसे दिलाएंगे, देखो मैं बैक करता हूँ। बैक करने के बाद मैं इनवाइट पर क्लिक करूंगा। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा दोस्तों, और यहाँ पर है ये वाला K A I L A S seven four seven nine seven. अगर आपको आज तक इस ऐप से लोन नहीं मिला है, ठीक है, या आज तक आपने जो है लोन नहीं लिया है, लोन की ज़रूरत है और डिस्काउंट में आप जो है लोन लेना चाहते हैं, तो भाई साहब वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है ना उस पर क्लिक करके जाएं, प्ले स्टोर पर पहुंच जाएंगे सीधे। वहां पर जाकर इस ऐप को डाउनलोड कर लें और डाउनलोड करने के बाद, ठीक है, आप उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आएंगे और यहाँ पर आने के बाद जब आपको लोन देखने को मिलेगा, लोन लेना नहीं है, उससे पहले आपको यहाँ पर आना है इनवाइट पर, और उसके बाद रिव्यू योर बोनस के नीचे आपको देखने को मिलेगा एंटर अ प्रमोशनल कोड, इस पर क्लिक करना है और जो मैंने आपको कोड बताया उस कोड को यहाँ पर डालकर अप्लाई पर क्लिक कर देंगे। भाई साहब जैसे ही आप यहाँ पर अप्लाई पर क्लिक करेंगे ना, तो आपके सामने होगा क्या कि भाई जब आप यहाँ पर लोन लेंगे ना, फिर आप जो है चाहे पाँच सौ रुपये का लोन लें या चालीस हज़ार का लोन लें, मान लो पाँच सौ का भी लोन लेंगे ना आप, तो आप यहाँ पर जो है टेन्योर सेलेक्ट करेंगे और जैसे ही सिलेक्ट करेंगे और उसके बाद आपके सामने एक ऑप्शन आएगा और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कूपन अप्लाई नल, नल की जगह कूपन अप्लाई देखने को मिलेगा और यहाँ पर आपको एक सौ पचास रुपये जो है और कम देखने को मिलेंगे। मतलब आप जो है दोस्तों जब पाँच सौ रुपये का लोन लेंगे ना तो डेढ़ सौ रुपये का आपको बेनिफिट मिलेगा, कैशबैक मिल जाएगा, ठीक है। तो ये बेनिफिट होने वाला है इस कोड को डालने के बाद। तो भाई जेन्युइन तरीका मैंने आपको बता दिया। मैंने यहाँ पर तीस बत्तीस बार लोन लिया है और उसके बाद जाकर मेरी जो लिमिट है ना दोस्तों वो यहाँ पर जो है वो चालीस हज़ार रुपये की हुई है। तो कोई भी व्यक्ति अगर अपनी लोन लिमिट बढ़ाना चाहता है इस ऐप पर, तो भाई यही तरीका है कि आप जो है कंटिन्यू यहाँ पर लोन लेते रहें, समय से रीपेमेंट करते रहें, लोन लेते रहें, रीपेमेंट करते रहें। कभी भी आपसे यहाँ पर इनकम प्रूफ नहीं मांगा जाएगा। जब एक बार आप अपना यहाँ पर अच्छी छवि बना लेते हैं, अपना ट्रस्ट बिल्ड कर देते हैं, आपकी साख बन जाती है, तो धीरे धीरे करके दोस्तों ये जो लोन की लिमिट है ना, जो कि चालीस हज़ार रुपये देखने को मिल रही है, ये एक लाख रुपए तक हो सकती है। क्योंकि अभी की बात करेंगे तो इस ऐप पर आपको मैक्सिमम एक लाख रुपए तक की लिमिट मिल रही है। अभी दोस्तों मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ, मैं यहाँ पर ब्रांच सेलेक्ट करूँगा, ठीक है, B R A N C H, ठीक है, मैंने ब्रांच टाइप किया और ब्रांच टाइप करने के बाद मैं अंदर जाऊंगा और देखो इस ऐप की जो रेटिंग है ना दोस्तों फाइव में से फोर पॉइंट फोर फाइव की है और पंद्रह लाख से ज़्यादा लोगों ने रिव्यू दिया है और एक करोड़ से ज़्यादा इसके डाउनलोड हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों आपको जो इसके रिव्यू है ना बड़े ही शानदार देखने को मिलेंगे। भाई उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि आप लोन के लिए अप्लाई करोगे कभी भी निराश नहीं होगे। उसके बाद मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ, इसके अंदर जाएंगे और अंदर जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑलरेडी मेंशन है कि भाई इस ऐप पर ना अब आपके लिए पाँच सौ रुपये से लेकर एक लाख रुपये तक का लोन मिलता है, जो कि आप यहाँ पर बहुत ही आसान तरीके से आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेस पर ले सकते हैं और जिसका टेन्योर बासठ दिन से लेकर तीन बारह महीने के बीच रहता है मैक्सिमम एक साल के लिए, और उनका जो ब्याज है वो दो परसेंट से लेकर चार परसेंट के बीच रहता है। आपके समझ में आ गया दोस्तों, सब कुछ देख लिया और दोस्तों यहाँ पर सब कुछ बताया गया है, ठीक है। यहाँ पर आप नीचे आएंगे, पूरी डिटेल यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है।
अब इस लोन को अप्लाई करने का सिंपल तरीका है, आधार कार्ड लगाओ, पैन कार्ड लगाओ, लोन के लिए अप्लाई कर दो। भाई ऐसी ऐप आपको कहीं देखने को नहीं मिलेगी। एक बार अपना ट्रस्ट बिल्ड कर लो, उसके बाद आप कहीं भी चले जाओ, ठीक है। आप सैलरीड हो, सेल्फ एम्प्लॉय हो, हाउस वाइफ हो, कोई भी हो, स्टूडेंट हो, कोई मायने नहीं रखता। आपको डॉक्यूमेंट सिर्फ दो प्रोवाइड कराने हैं, एक saving Aadhaar card, PAN card और दूसरा अपना बैंक अकाउंट। इस ऐप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, लिंक पर जाकर क्लिक करें, लोन के लिए अप्लाई करें। आप देखेंगे दोस्तों जो मैंने आपको कूपन बताया वो कूपन डाल दें, आपको डेढ़ सौ रुपये का बेनिफिट होगा और उसके बाद आप जो है दोस्तों यहाँ पर इमरजेंसी पड़ने पर इंस्टेंट लोन ले सकते हैं। आशा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।